नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित को फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपका hotel management helper YouTube channel पे। सो फ्रेंड्स, अभी इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं गाइस कि hostel allotment कैसे होता है। आपको IHM, जो भी IHM आपको अलॉट हुआ है उस IHM में आप Hostel कैसे लोगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता है, कुछ एक स्टूडेंट्स हैं जिनको नहीं पता है, तो उनके लिए आज का ये वीडियो होने वाला है गाइस। सो Hostel के लिए देखो, लास्ट ईयर क्या हुआ था कि जो आपका NCHM का जो पोर्टल है, ये जो प्रोफाइल जहाँ से आप अपना पूरा काउंसलिंग प्रोसेस किए हो, तो वहाँ पे ही Hostel विलिंगनेस का भी ऑप्शन आता था। लेकिन इस बार ये जो Hostel विलिंगनेस वाला ऑप्शन है वो नहीं दिख रहा। बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे प्रीवियस ईयर के वीडियो को देख करके समझ रहे हैं कि आ, मतलब अभी जो ये 2023 का काउंसलिंग प्रोसेस है इसमें भी उसी तरीके से Hostel विलिंगनेस का ऑप्शन आएगा, लेकिन अभी तक ये जो है Hostel विलिंगनेस का यहाँ पे कुछ ऐसा शो नहीं हो रहा है गाइस। तो अभी आपको Hostel कैसे लेना है, आप कैसे अप्लाई कर सकते हो Hostel लेने के लिए, वो आपको मैं बता देता हूँ। तो Hostel लेने के लिए आपको जो भी IHM allot हुआ है, आप उस IHM के वेबसाइट पे जाओगे। अगर उस IHM में आपकी बात हो रही है किसी भी तरीके से, कॉन्टैक्ट नंबर पे या जैसे भी, तो आप वहाँ पे डायरेक्टली बात कर लोगे, आपको पता लग जाएगा। या नहीं तो हर एक IHM के वेबसाइट पे इस तरीके से जो Hostel का डिटेल है, जो Hostel, Hostel को लेने के लिए आपको कौन सा एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, Hostel के लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगने हैं, ये सब कुछ आपको फिल करके वहाँ पे मेल कर देना है आपके रिस्पेक्टिव IHM के अंदर में गाइस, जिससे आपको Hostel allotment हो सकता है। Hostel allotment का जो डेट रखा गया है वो है 4 अगस्त 2023, लेकिन जब आप अपने फिजिकल रिपोर्टिंग के लिए जाओगे 1 तारीख से 3 तारीख के बीच में अपने रिस्पेक्टिव IHM में, जो भी IHM आपको अलॉट हुआ है, तो उस दिन ही आपको प्रोबेबली पता चल जाएगा कि आपको Hostel मिला है या नहीं मिला। क्योंकि देखो होता क्या है कि कुछ IHMs ऐसे हैं जहाँ पे सिर्फ फर्स्ट ईयर के लिए Hostel मिलता है, कुछ IHMs ऐसे हैं जहाँ पे तीनों साल के लिए बच्चों को Hostel मिलता है। तो ये सब इस तरीके से होता है। तो आप देख लोगे कि आपको कौन सा IHM allot हुआ है, उस IHM में Hostel को लेकर के किस तरीके से सीन रहता है, तो ये सब कुछ आप वहाँ से जान सकते हो। इन शॉर्ट, Hostel लेने के लिए आपको जो भी IHM allot हुआ है उस IHM के वेबसाइट पे आप विजिट करो, वहां से ही आपको सब कुछ पूरा डिटेल पता लग जाने वाला है गाइस। अब बात कर लेते हैं कि IHM में Hostel FEE कितना रहता है। तो इसको जानने के लिए ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना दिया हुआ है पूरी डिटेल तरीके से, उसमें कुछ IHMs के बारे में बताया भी गया है कि कुछ IHMs का Hostel FEE कितना है, कैसा है, ये सब कुछ उसमें पूरी डिटेल तरीके से बताया गया है। तो अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है और साथ साथ यहाँ ऊपर आई बटन में मैं दे रहा हूँ, तो यहाँ से आप जाकर के देख सकते हो, आपको पता लग जाएगा कि कौन से IHM में कितना Hostel FEE रखा गया है गाइस, और मतलब ऑन एन एवरेज क्या होने वाला है आपका Hostel FEE, वहाँ से क्लियर हो जाएगा। सो अभी के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक करें, मैक्सिमम शेयर करें सभी स्टूडेंट्स के पास, जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो NCHM और HOTEL MANAGEMENT से रिलेटेड हर एक लेटेस्ट अपडेट लेने के लिए HOTEL MANAGEMENT HELPER YouTube channel को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, जिससे आने वाले सारे इंपॉर्टेंट अपडेट की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।